नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि टैडालाफिल टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, टैडालाफिल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और टैडालाफिल टैबलेट की वज़से क्या इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि टैडालाफिल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, टैडालाफिल टैबलेट का उप्योग पुरुषों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन होने पर किया जाता है, यानि पुरुषों के लिंग का सर्कुलेशन बढ़ने के कारण लिंग के अंदर स्ट्रॉंग इरेक्शन होता है और लंबे समय तक रहता है, जिसकी वज़ा से पुरुषों की सेक्शुल पर्फॉर्मेंस बढ़ जाती है, इसके अलावा पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर भी प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने को मेडिकल भाशा में बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेसिया या बीपीएच भी कहते हैं, टैडालाफिल एक सॉल्ट नेम है, टैडालाफिल टैबलेट को मेगालिस, सियालिस और टाडाफलो आधी ब्रैंड नेम से भी जाना टैडालाफिल टैबलेट 2.5MG, 5MG, 10MG और 20MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में टैडालाफिल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में टैडालाफिल टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्ध होना, कमर में दर्ध होना, मासपेशियों में दर्ध होना, चक्कर आना, बधजमी, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर रैशेस होना, तवचा का लाल होना और आखों में अब हम डिसकस करेंगे की टैडालाफिल टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है, टैडालाफिल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, यदि आप टैडालाफिल टैबलेट को रात के समय लेना चाहते जिसकी वजह से टैडालाफिल टैबलेट का असर आने में अधिक समय लग सकता है। आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर टैडालाफिल 10 mg टैबलेट को दिन में एक बार और सेक्शुल अक्टिविटी करने से एक घंते पहले लेने की सला देते हैं। अगर टैडालाफिल टैबलेट से संतोष जनक परिणाम नहीं मिलता है तो टैडालाफिल टैबलेट की डोज को 20 mg तक बढ़ाया जा सकता है और 5 mg तक घटाया जा सकता है जो व्यक्ति पहली बार टैडालाफिल टैबलेट को लेने जा रही हैं। उन व्यक्त व्यक्तियों को डॉक्तर टैडालाफिल 2.5 mg टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। टैडालाफिल टैबलेट को लेने के बाद टैडालाफिल टैबलेट का असर दिखने में 30 मिनट से लेकर 60 मिनट तक का समय लग सकता है। गोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की टैडालाफिल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। टैडालाफिल टैबलेट को दिन में केवल एक ही बार लेना रेक्मेंडेड होता है। इसलिए टैडालाफिल टैबलेट को दिन में दूसरी बार नहीं लेना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति के लिंग में 5 गंते से अधिक समय तक इरेक्शन रहता है। या इरेक्शन के दौरान लिंग के अंदर दर्द रहता है। तो ऐसी स्थिती में डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि अधिक लंबे समय तक लिंग के अंदर इरेक्शन रहने की वज़़से पैनाईल टिशू डैमेज हो सकते हैं। जिसकी वज़से लिंग में इरेक्शन का पर्मानेंट लॉस हो सकता है। जिन व्यक्तियों को दिल से संबंधित कोई बीमारी है या जो व्यक्ति दिल से संबंधित बीमारी की कोई दवाई लेते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों को टैडालाफिल टैबलेट को डॉक्टर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए। यदि टैडालाफिल टैबलेट की एक डोज लेने के बाद भी आपके लिंग में इरेक्शन नहीं होता है, तो ऐसी स्थिती में आपको दूसरी डोज नहीं लेनी चाहिए, और ऐसी स्थिती में आपको डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, यदि आप एक बार सेक्स कर लेते और टैडालाफिल टैबलेट को लेने के बाद शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, अगर किसी व्यक्ति को टैडालाफिल टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को टैडालाफिल टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐस इसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए। का पता लगाना बहुत जरूरी होता है। इसलिए एरेक्टाइल डिसफंक्शन को भेतर तरीके से ठीक करने के लिए आपको डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और अपनी मर्जी से टैडालाफिल टैबलेट को लेना शुरू नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के पुछ सकते हैं।